हेलो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे वीडियोज अच्छे लगते हैं तो लाइक करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप देख रहे हो एंगुलर और Laravel video tutorial series. Previous video में आपने देखा कि laravel में अगर हेडर में से टोकन गेट करवाना हो तो कैसे गेट करवाते हैं। आज हम देखने वाले हैं कि laravel में टोकन को डिकोड कैसे करवाते हैं। अगर टोकन इनवैलिड हो, टोकन हेडर में से ना मिले या तो टोकन एक्सपायर हो जाए तो वो एरर हैंडलिंग कैसे होता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर यूज़र कंट्रोल में से जो JWT ऑथ हम यूज़ कर रहे हैं उसको यहाँ पर रख देते हैं। अब यहाँ पर मैं डॉलर टोकन करके एक वेरिएबल लेता हूँ जिसमें मैं डॉलर रिक्वेस्ट जो हमने टोकन गेट करवाया हेडर में से उसको यहाँ पर मैं रख देता हूँ और हम सेंड करते हैं तो यहाँ पर हमारा जो रिस्पॉन्स है वो यहाँ पर रिटर्न हो रहा है क्योंकि हमने यहाँ मिडल वेयर में से डीडी निकाल दिया। अब इसको हम डीडी करवाते हैं डॉलर टोकन को मिडल वेयर में सेंड करते हैं तो यहाँ पर हमें टोकन मिल रहा है। इसी टोकन को हमें डिकोड करवाना है। तो डिकोड करवाने के लिए हमें JWT ऑथ का यूज़ करना है। JWT ऑथ, उसके बाद यहाँ पर हमें क्या करना है, ऑपरेटर का यूज़ करना है। ऑपरेटर के बाद हमें गेट पेलोड का यूज़ करना है जिसमें हमें क्या पास करना है, डॉलर टोकन पास करना है। अब हम इसको एक वेरिएबल में स्टोर करवा देंगे, ये डेटा रिटर्न करेगा। तो मैंने यहाँ पर डॉलर डेटा रख दिया। उसके बाद डीडी करवाते हैं। अब हम चेक करते हैं, यहाँ पर हमें डेटा मिल रहा है, हमारी जो टोकन है वो डिकोड हो गई है और हमें डेटा मिल रहा है। अब हमें इसको टू एरे करना है जिससे कि ये एरे में कन्वर्ट हो जाए। टू एरे फंक्शन का यूज़ किया मैंने, इसको मैं सेंड करता हूँ तो यहाँ पर हमें एरे मिल रहा है। अब हमें एरर हैंडलिंग करना है कि जैसे कि मान लीजिए कि हमने यहाँ पर टोकन की को निकाल दिया हेडर में से और मैं सेंड कर रहा हूँ तो यहाँ पर एरर आ रहा है JWT exception a token is required. तो हमें ये एरर हैंडल करनी है। तो इसके लिए हमें ट्राई और कैच का यूज़ करना है। कैच में हम सारे एक्सेप्शन रखेंगे तो हम ये यहाँ से कैच ले लेते हैं। ये सारे एक्सेप्शन मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रख दूंगा तो आपको आइडिया आ जाए कि एक्सेप्शन कैसे रखना है। यहाँ पर कैच में हमने तीन एक्सेप्शन रखे हुए हैं, token expired exception, token invalid exception और JWT exception. Token expired हो तो ये एक्सेप्शन कॉल होगा, टोकन इनवैलिड हो तो ये एक्सेप्शन, अगर टोकन की की नहीं मिलती हेडर में से तो ये एक्सेप्शन कॉल होगा। तो ये हमने कैच रख दिया, इसको हम ट्राई में रख देते हैं। ये हमने यहाँ पर ट्राई में रख दिया।
अगर हमारा जो टोकन है वो सही है तो यहाँ पर जाएगा, नहीं तो वो क्या करेगा, कैच में से एरर हमें रिटर्न कर देगा। अब हम चेक करते हैं, हमने यहाँ पर टोकन जो हेडर की है वो यहाँ से निकाल दी है, सेंड करते हैं तो यहाँ पर आ रहा है टोकन एब्सेंट की में अ टोकन इज़ रिक्वायर्ड, ऐसा हमें ऑब्जेक्ट मिल रहा है। तो हमारा लास्ट वाला एक्सेप्शन है वो कॉल हो रहा है। अब हमें यहाँ पर कस्टम मैसेज सेट करना है, तो मैं यहाँ पर डॉलर रिस्पॉन्स करके एक वेरिएबल ले, ले लेता हूँ, उसमें मैं एरे क्रिएट करता हूँ। एरे में मैं एक की ले रहा हूँ मैसेज करके। मैसेज में मैं यहाँ पर एरो में यहाँ पर मैसेज लिख रहा हूँ टोकन इज़ रिक्वायर्ड, और यहाँ पर एरे में सेमी कॉलन कर देता हूँ। डॉलर रिस्पॉन्स मैं यहाँ पर रखूँगा जिससे कि हमारा कस्टम मैसेज यहाँ पर दिखाई दे। जो लास्ट वाला यहाँ पर जो लास्ट वाला पैरामीटर है वो यहाँ पर स्टेटस रखा हुआ है। तो सेंड करता हूँ मैं, यहाँ पर आप देख सकते हो मैसेज आ रहा है टोकन इज़ रिक्वायर्ड, और यहाँ पर फाइव डबल जीरो आ रहा है। अब मैं यहाँ पर टोकन की को रख देता हूँ, तो यहाँ पर क्या आएगा, हमारा जो रिस्पॉन्स है वो यहाँ पर हमें मिल रहा है गेट वन एम्प्लॉय वाला, जो कि यहाँ से रिटर्न हो रहा है क्योंकि हमने मिडलवेयर कॉल करवाया हुआ है। तो अगर हमारा मिडलवेयर कॉल हो गया विदाउट एरर तो वो कहाँ पे जाएगा, एम्प्लॉय कंट्रोलर में गेट वन एम्प्लॉय है, वहाँ से जो रिस्पॉन्स है वो रिटर्न कर देगा। तो इस तरह से जो एक्सेप्शन है टोकन के वो यहाँ पर मैनेज होते हैं मिडलवेयर से। Thank you for watching this video.